चक्रीय संचयी कार्य कारण सिद्धांत का प्रतिपादन स्वीडिश प्रोफेसर गुन्नार मिर्डल ने सन 1956 में प्रस्तुत किया रहा। जिन भौगोलिक प्रदेशों में अवसंरचनात्मक आर्थिक तत्वों की बहुलता होती है, वहां ऊपरीमुखी चक्रीय कारक विकासचक्र पाया जाता है। उदाहरणार्थ कोई कृषक परिवार जो निर्वाहन कृषि में संलग्न है, वहां यद्यपि भाग्यवश कुछ संसाधन जिविकोपार्जन के अतिरिक्त शेष रहता है, तो वही कृषक परिवार कुछ कृषि सहायता सामाग्री अर्थात उर्वरक, कृषि यंत्र आदि में निवेश कर निर्वाहन कृषि से वाणिज्यिक कृषि अवस्था को प्राप्त करता है। निम्नमुखी अवस्था तब कहीं जाएगी जब उत्पादकता कम होती है एवं कम ही भोग ग्रहण किया जाता है। इससे एक दरिद्र निम्नवर्ती चक्र बनता है। उसी प्रकार जो प्रदेश को बसाव स्थिति हेतु भौगोलिक उन्नति प्राप्त होती है, वहीं निवेश की प्रबलता से वृद्धि ध्रुव बन संपूर्ण आसपास के संसाधन बटोरता नित्यगामी विकासशील होता है। बहिर्गमन संसाधन के अल्पविकसित प्रदेश हमेशा तुलनात्मक रूप से पिछड़े रह जाते हैं। बैकवाश प्रभाव मानव संसाधन, निवेश आदि का वृद्धि ध्रुव की तरफ विस्थापन होता है। स्प्रेड प्रभाव कुछ शेष संसाधन का आसपास के प्रदेशों की ओर पलायन कहलाता है।